नमस्कार दोस्तों, मैं Ramu Kumar Yadav education classes Ramu में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है संवेग, और हम बता दें आपको कि जीवन कौशल के अंतर्गत छठवां हमारा जो टॉपिक था, लेसन नंबर छठवां, वह विविध था। और विविध के रिलेटेड आज का हमारा जो पार्ट थ्री है, विविध में वो चीज़ें पढ़ाई जाती है जो हर टॉपिक में जो इम्पोर्टेंट है उनको इसमें कवर किया जाता है। तो आज का हमारा टॉपिक संवेग है। पिछली दो पार्ट मैंने विविध के अंतर्गत दो पार्ट बना चुका हूं, अगर उन वीडियो को नहीं देखे हैं तो जरूर देखिएगा, वीडियो काफी इंपॉर्टेंट है और इंटरेस्टिंग है। तो उसमें उन टॉपिकों को कवर किया गया है जो बार बार एग्जाम में रिपीटेड हुए हैं, उनको कवर किया गया है। तो अगर आप Primary super TET की तैयारी करते हैं तो आप उस वीडियो को जरूर देखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है। हर वीडियो में अगर मैं बात करूं तो उन वीडियो में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट इन दोनों वीडियो को मानिएगा। उसके बाद ये तीसरी वीडियो है, तो विविध वाला पोर्शन काफी इंपॉर्टेंट होता है आप लोगों के लिए, आप जरूर उसको देखिएगा, मैं आपसे आशा करता हूं। अगर वीडियो पसंद आए तो अपने दोस्तों के पास ज्यादा से ज्यादा शेयर भी कीजिएगा। तो चलिए दोस्त, आज का हमारा टॉपिक संवेग, और संवेग के कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं उनको देखा जाएगा। जैसे संवेग, संवेग लैटिन शब्द के इमोवेयर से बना हुआ है और इसका अर्थ होता है कि हलचल या उथल पुथल आपके अंदर उत्पन्न हो जाते हैं, वही संवेग कहलाते हैं। संवेग क्या होते हैं? संवेग जन्मजात होते हैं। संवेग हमारे भावों का उद्वेलिक दशा होती है, जैसे हम अपने भाव से व्यक्त करते हैं उसी को उद्वेलित दशा को ही संवेग कहा जाता है। जैसे प्रेम, भय, क्रोध, हंसी आदि संवेग हमारे अंदर जन्मजात होते हैं, तो ध्यान में रखिएगा। अब चलते हैं संवेग के कुछ इंपोर्टेंट परिभाषाएं हैं जो कि प्रश्न बनते हैं, उनको देखते हैं। जैसे वुडवर्थ के अनुसार संवेग व्यक्ति की उत्तेजित अवस्था क्या कहलाती है? संवेग कहलाती है। रीट में भी ये प्रश्न बना हुआ है, उसके बाद कई एग्जामों में ये प्रश्न बना हुआ है, तो इंपोर्टेंट है, ध्यान में रखिएगा। जरसिल्ड के अनुसार किसी भी प्रकार के आवेश आने पर भड़क के उठने अथवा उत्तेजित हो जाने की अवस्था को संवेग कहा जाता है। यानी किसी भी प्रकार के आवेश आ जाने आने पर भड़क उठने अथवा उत्तेजित हो जाने की अवस्था को क्या कहते हैं? संवेग कहते हैं। मैकडूगल के अनुसार देखते हैं, संवेग प्रकृति का हृदय है। संवेग क्या है? प्रकृति का हृदय है, ध्यान में रखिएगा। गेट्स के अनुसार देखते हैं, संवेग वे घटनाएं हैं जिस जिनसे मनुष्य उत्तेजित हो जाता है, ये गेट्स महोदय ने कहा है। अब चलते हैं रास।
रास महोदय ने कहा है कि संवेग वह भावात्मक अनुभूति है जो व्यक्ति की मानसिक व शारीरिक उत्तेजना है। यानी कि संवेग वह भावा भावात्मक अनुभूति है जो व्यक्ति की मानसिक व शारीरिक उत्तेजना को संवेग इन्होंने माना है रास महोदय ने। तो इम्पोर्टेंट है, ध्यान में रखिएगा। एक देखिए मूल प्रवृत्तियों को सिद्धांत मैकडूगल महोदय ने दिया था। इन्होंने उन्नीस सौ उनचास में यह सिद्धांत अपना दिया था और यह संवेगों के रिलेटेड है, यानी हर व्यक्ति में संवेग होता है और हर संवेग की कुछ ना कुछ मूल प्रवृत्तियां होती हैं, उसी चीज को यहाँ पर बताया जा रहा है। जैसे हमारे अंदर अगर मूल प्रवृत्ति जिज्ञासा है तो उसका संवेग संवेग जो होगा वो आश्चर्य का भाव उत्पन्न होगा आपके अंदर। उसके बाद हमारे अंदर अगर मूल प्रवृत्ति पलायन है तो भय या डर का जो संवेग हमारे अंदर उत्पन्न होगा। अगर हमारे अंदर सामूहिकता है तो अकेलापन का जो है संवेग उत्पन्न होगा। अगर हमारे अंदर युजुत्सा है तो हमारे अंदर क्रोध की प्रवृत्ति या संवेग उत्पन्न होता है। उसी तरह आत्मगौरव का संवेग श्रेष्ठता की भावना होती है। उसके बाद दैन्य दैन्य का संवेग आत्महीनता होता है और ये पूछता है, कभी कभी एग्जाम में पूछ लेता है कि दैन्य का संवेग संवेग क्या होगा, ऐसे प्रश्न पूछ लेता है, तो ध्यान में रखिएगा। संचय प्रवृत्ति का जो संवेग होगा वह स्वामित्व की भावना होता है। प्रतिकर्षण मूल प्रवृत्ति हमारे अंदर है और उसका संवेग जो है वह घृणा होता है, जिसको युजुत्सा भी कहा जाता है, ठीक, जुगुप्सा भी कहा जाता है, तो ध्यान में रखिएगा। शरणागत का कष्ट संवेग होता है, काम का कामुकता संवेग होता है, हास का आमोद संवेग होता है, भोजनान्वेषण का भूख संवेग होता है, शिशु रक्षा का वात्सल्य या स्नेह संवेग होता है और रचनात्मकता का सृजन की भावना जो है ये संवेग होती है। तो ध्यान में रखिएगा, हर व्यक्ति के अंदर मूल प्रवृत्ति होती है और मूल प्रवृत्ति का, हर मूल प्रवृत्ति का संवेग भी होता है, तो ध्यान में रखिएगा, काफी इंपोर्टेंट है। उसके बाद देखिए अब व्यक्तित्व के संवेगों की जो विशेषताएं हैं उसको देख लेते हैं। जैसे पहला है कि बच्चों में संवेग अधिक तीव्र होता है, सही बात है, बहुत तीव्र होता है और तुरंत आता है और तुरंत खत्म भी हो जाता है। तो बच्चों में जो संवेग होता है वो तुरंत आता है, तुरंत खत्म हो जाता है। उसके बाद बच्चों में थोड़े सबसे थोड़ी देर के लिए संवेग आता है, थोड़ी समय के लिए संवेग आता है, तो ये भी ध्यान रखिएगा। बच्चों में संवेगात्मक अनुभूति बार बार दिखती है, ये ना कि थोड़े थोड़े समय के लिए बार बार आता रहता है। उसके बाद बच्चों की संवेगात्मक शक्ति बदलती रहती है, वातावरण के अनुकूलन के अनुसार उनका संवेगात्मक जो प्रवृत्ति है वो धीरे धीरे बदलती रहती है। उसके बाद अगला पॉइंट है कि बच्चों की संवेगात्मक मूर्त वस्तुओं तथा परिस्थितियों से संबंधित होती है। जो उनको दिखाई देता है, जैसी परिस्थिति होती है वो इस उससे उनका संवेगात्मक जो बुद्धि होती है वो उससे रिलेटेड होती है, इस चीज को ध्यान में रखिएगा। अब चलते हैं अतिसंवेगात्मकता के कारण। अगर संवेग तीव्र है तो उसके कारण क्या क्या है उसको देखते हैं कि अतिसंवेगात्मकता के कारण जैसे शारीरिक कारण, मनोवैज्ञानिक कारण और वातावरणीय संबंधी कारक हो सकते हैं जो आपके संवेग को तीव्र करते हैं। जैसे शारीरिक कारक की अगर हम बात करें तो विकासात्मक परिवर्तन, अगर किसी के शरीर में विकासात्मक परिवर्तन होता है तो उनके संवेग में भी परिवर्तन देखने को मिलता है, वह शारीरिक कारण के अंतर्गत आता है। थकान भी शारीरिक कारण के अंतर्गत आएगा और दुर्बल स्वास्थ्य भी, जो स्वास्थ्य खराब होते हैं वो भी शारीरिक संवेगात्मक कारण के अंतर्गत आएगा, तो ध्यान में रखिएगा। मनोवैज्ञानिक कारण की अगर बात करें तो बुद्धि और आकांक्षा, चाहत जिसको कहते हैं, ये मनोवैज्ञानिक कारण के अंतर्गत आते हैं संवेगात्मक में तीव्रता लाने के लिए। अगर वातावरणीय की बात करें तो लड़ाई झगड़े, लाड प्यार और ध्यान देना, ये सभी वातावरणीय कारक के अंतर्गत आते हैं जो आपके संवेगों को तीव्र करने का कार्य करते हैं। अब आगे चलते हैं और आगे चलने के बाद संवेग का नियंत्रण कैसे कर सकते हैं उसके कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट है। उसके बाद ये हमारा संवेग वाला टॉपिक खत्म हो जाएगा विविध के अंतर्गत। तो देखते हैं पहला अध्यापक। अध्यापक के लिए इसके अनुसार बच्चे में संवेगों को उत्पन्न होने और व्यक्त करने का समय नहीं दे, यानी बच्चों के अंतर्गत जो संवेग होता है उसको उत्पन्न कर, ज्यादा उत्पन्न होने के लिए और व्यक्त करने के लिए उनको समय ही नहीं देना चाहिए, अध्यापक के लिए ये बात कही गई है। उसके बाद दूसरा शमन। शमन में क्या होता है कि इसमें कष्टकारी यादों को व्यक्ति अपनी चेतना से जानबूझकर निकाल देता है। जो कष्टकारी यादें होती हैं उनको अपनी चेतना से जानबूझकर निकाल देता है, उसको शमन कहा जाता है। विस्थापन, किसी वस्तु से संबंधित संवेग किसी अन्य वस्तु में स्थानांतरित कर दिया जाता है, उसको विस्थापन कहलाता है। ये संवेग से रिलेटेड है, ध्यान में रखिएगा। उसके बाद पांचवा पर चलते हैं और चौथा, चौथा है संवेगात्मक शक्ति को ढंग से व्यक्त करना। संवेगात्मक जो शक्ति होती है आपके अंदर उसको ढंग से व्यक्त करना, उसके लिए क्या कहा गया है कि इसमें बालक को इस प्रकार प्रशिक्षण किया जाए कि वे अपने संवेगों को इस प्रकार प्रदर्शित करें कि लोग उसे पसंद करने लगे। उसको संवेगात्मक शक्ति का जो ज्ञान दिया जाता है जिससे कि वो अपने संवेगों को ऐसा प्रदर्शित करे वातावरण में, समाज में कि लोग उसके, उसको पसंद करने लगे। ये चीज चौथा। और पांचवा है प्रतिगमन। व्यक्ति कम समझदारी वाले जवाब देते हैं। प्रतिगमन में जो व्यक्ति होते हैं ना वो कम समझदारी वाले जो जवाब देते हैं, ध्यान में रखिएगा।
छठवां कह रहा है कि संवेगात्मक रेचन, संवेगात्मक रेचन दबे हुए संवेगों को बाहर आने देना, यही संवेगात्मक रेचन कहलाता है। दबे हुए जो संवेग होते हैं, यह दो प्रकार के होते हैं, एक शारीरिक रेचन और एक मानसिक रेचन होते हैं, जो आपके अंतर्गत दबे हुए होते हैं संवेग। उसके बाद सातवां है शोध। यह एक प्रक्रिया है जिसमें संवेगों का रूप बदल जाता है। तो शोध क्या होता है कि ये एक प्रक्रिया है जिसमें संवेगों का रूप जो है वह बदल जाता है, वह शोधन के अंतर्गत आता है। तो ये थे हमारे संवेग के कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट और जो हमने इस वीडियो में कवर कर दिया। और ये था हमारा जो जीवन कौशल के विविध वाले पोर्शन का उसका तीसरा पार्ट था। तो छठवां लेसन का तीसरा पार्ट था और इसमें हमने संवेग वाले जो इम्पोर्टेंट फैक्ट थे उनको खत्म कर दिया। तो अगली पार्ट जल्द ही आएगा। वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब आप जरूर करें। Thank you, thank you for watching this video.